दोस्तों 28 दिसंबर 2022 आज आपका जो सीटेट का पेपर हुआ है दोस्तों 2nd shift में ईवीएस के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे दोस्तों, इसके क्वेश्चंस जो है मुझे स्टूडेंट ने बताए हैं। तो दोस्तों इसका आंसर मैं लेकर आ गया हूं। ये क्वेश्चंस दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये पिछली बार की तरह ही रिपीट हुए दोस्तों। 2021 में जो क्वेश्चंस आपके पूछे गए थे ईवीएस के, सेम वैसे ही क्वेश्चंस दोस्तों इस बार भी पूछे गए हैं। तो दोस्तों इन सभी क्वेश्चंस को आप लोग जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है दोस्तों अगर आपका एग्जाम है तो ये क्वेश्चंस फिर से रिपीट हो सकते हैं। तो देखिए दोस्तों कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे और स्टूडेंट ने यह भी बताया दोस्तों कि अगर आपने अच्छे से 2 से 3 महीने पढ़े हैं तो दोस्तों आप 150 में से 120 आराम से स्कोर कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों चाइल्ड डेवलपमेंट और ईवीएस के जो है ना पिछली बार की तरह ही क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं, सेम वैसे ही जो है क्वेश्चंस आए हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन दोस्तों क्या पूछा गया था, पोचमपल्ली शहर जो है ना कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर दोस्तों तेलंगाना में स्थित है। उसके बाद दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा गया था कि मिजोरम में जो है ना फसल कटने के बाद वहाँ पर जो है दोस्तों एक विशेष त्यौहार मनाया जाता है, जहाँ पर विशेष पकवान पकते हैं और उसके बाद दोस्तों नाच गाना होता है। तो एक जो विशेष प्रकार के जो नृत्य है ना वहाँ पर, उसको किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों इसको चेराओ नाम से जाना जाता है। उसके बाद दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा गया था पक्षी से रिलेटेड कि उस पक्षी का क्या नाम है जो पक्षी दोस्तों सुंदर सुंदर घोंसले बनाती है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा वीवर पक्षी नाम है, ठीक है ना। उसके बाद दोस्तों इस क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा स्टूडेंट कंफ्यूज थे। देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया था दोस्तों कि भारत में वर्तमान में कुल कितने कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो दोस्तों वर्तमान में अगर अभी का पूछा जाए तो 8 है। देखिए आप सभी जानते हैं दोस्तों 2019 से पहले भारत में दोस्तों कुल 7 केंद्र शासित प्रदेश थे, लेकिन दोस्तों अगस्त 2019 में जम्मू और कश्मीर में दोस्त जम्मू और कश्मीर से दोस्तों आर्टिकल 370 हटा दिया जाता है और उसके बाद दोस्तों अक्टूबर में जो है ना जम्मू कश्मीर और लद्दाख को 2 केंद्र शासित प्रदेश बना दिया जाता है। तो उसके बाद कितने हो गए दोस्तों, आप सभी जानते हैं जम्मू कश्मीर राज्य था तो 2 यहाँ पर आप प्लस कर लीजिए तो 9 हो गए। उसके बाद दोस्तों 2021 में जो है ना भारत के 2 केंद्र शासित प्रदेशों को मिलाकर एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया जाता है। तो 2 को मिलाकर एक बना दिया गया तो इसमें से 1 माइनस कर दीजिए तो वर्तमान में 8 हो गए। अब कौन कौन से थे 2 जो मिलाया गया, तो एक बार मैं आपको यहाँ पर शो कर देता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 26 जनवरी 2021 को दमन दीव व दादर नगर हवेली को आपस में मिला दिया गया, ठीक है ना, और इसको एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था। इससे पूर्व भारत में केंद्र शासित राज्यों की संख्या, प्रदेशों की संख्या 9 थी, ठीक है ना। अब वर्तमान में 8 है, याद रखना है आपको, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चंस पूछे गए थे ईवीएस में मानचित्र कौशल और 4 ऑप्शन था इसमें। तो ये जो होते हैं दोस्तों स्थानों की सापेक्ष स्थिति की समझ विकसित करता है, ठीक है ना, ईवीएस में मानचित्र कौशल, ये आप लोग याद कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों पूछा गया था लोह तत्व प्रचुर मात्रा में किसमें पाया जाता है, तो गुड़, आंवला और टमाटर में। उसके बाद दोस्तों मतलब उस वह कौन सा राज्य है जहां पर दोस्तों लगभग 3 से 3.5 मीटर ऊंचे जमीन से मकान बनाए जाते हैं बांस के, तो ये दोस्तों असम में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बारिश बहुत ज़्यादा होती है। उसके बाद क्वेश्चन आया था कहाँ के लोग टैपियोका नारियल उगाते हैं, तो दोस्तों ये केरल के होते हैं।
ठीक ना। उसके बाद क्वेश्चन आया था दोस्तों कि कौन सा ईवीएस में रचनात्मक आकलन का उद्देश्य है। तो इसमें आप सभी जानते हैं ईवीएस में रचनात्मक आकलन जो है किन किन किसके किसके द्वारा किया जाता है। तो पोर्टफोलियो के द्वारा किया जाता है, एनोडोकल रिकॉर्ड के द्वारा किया जाता है, रेटिंग स्केल, दरमापक प्रणाली, उसके बाद अवलोकन के द्वारा, ठीक है ना। तो ये फोर होते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो सदिश राशि और अदिश राशि से संबंधित क्वेश्चंस आए थे। तो दोस्तों इसको आप लोग सर्च कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें ऑप्शन थे द्रव्यमान, संवेग, स्पीड, ये सभी ऑप्शन दिए गए थे। तो अगर आप सर्च कर लेंगे, इससे पढ़ लेंगे थोड़ा सा, तो काफ़ी आपकी तैयारी हो जाएगी। उसके बाद क्वेश्चन आया था कि किस एनसीएफ ने, किस नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क ने ईवीएस को एकीकृत रूप से पढ़ाने की सिफारिश की थी। तो देखिए दोस्तों एनसीएफ 2000 ने, मतलब आप सभी जानते हैं ईवीएस को एकीकृत करके पढ़ाया जाता है, जिसमें दोस्तों आपका सामाजिक विज्ञान होता है, नेचुरल साइंस होता है और कुछ मैथ के भी होते हैं टॉपिक। उसके बाद दोस्तों बी ए एल ए से संबंधित भी क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो दोस्तों यहाँ पर इसका मतलब होता है बिल्डिंग एज लर्निंग एड, अधिगम सहायक के रूप में बिल्डिंग, ठीक है ना। इसके बारे में भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों एक क्वेश्चन पिछली बार की तरह ही रिपीट हुआ था कि इतर कहाँ बनती है, तो इसमें ऑप्शन थे। तो देखिए दोस्तों ये उत्तर प्रदेश के कन्नौज शहर में बनती है ईतर। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये इस बार रिपीट किया गया है, पिछली बार भी ये आया था। उसके बाद दोस्तों मिर्ची कहाँ से आया है, तो ये दक्षिण अमेरिका से आया है। और एनसीएफ 2005 में दोस्तों आप सभी जानते हैं ईवीएस पाठ्यक्रम में जो है ना छः विषय सुझाए गए हैं, तो वो कौन-कौन से हैं, तो एक बार दोस्तों ये भी मैं आपको बता देता हूँ। इसमें दोस्तों हम चीज़ कैसे बनाते हैं, तो आवास, उसके बाद दोस्तों यात्रा, भोजन और भी दो टॉपिक हैं। दोस्तों फिर से मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ। देखिए छह टॉपिक कौन-कौन से हैं, परिवार एवं मित्र, भोजन, पानी, आवास, यात्रा, हम चीज़ कैसे बनाते हैं। तो इससे संबंधित भी दोस्तों क्वेश्चंस पूछे गए थे। सो दोस्तों मैथ और दोस्तों इंग्लिश और चाइल्ड डेवलपमेंट के क्वेश्चंस भी दोस्तों मुझे बताए हैं, तो मैं इससे नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए जो है शेयर कर दूंगा। तो दोस्तों बाकी तक, बाकी के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So thank you, next video में मिलते हैं। और इन सभी क्वेश्चंस को दोस्तों जरूर कर लीजिएगा क्योंकि ये रिपीट हो सकते हैं और क्वेश्चंस काफ़ी आसान पूछे गए थे। बस दोस्तों चाइल्ड डेवलपमेंट के जो क्वेश्चंस पेडागोजी के थे ना वो थोड़ा डीपली पूछे गए थे, ये स्टूडेंट बता रहे थे।